गले और छाती से जुड़ी हुई खांसी एक बीमारी है कफ इसकी सबसे अच्छी दबा एक तो हल्दी है दूद में हल्दी डाल के पीजिये ये बहुत अच्छी दबा है दूसरा हल्दी को शहद मिला के चाटिए ये खांसी की बहुत अच्छी दबा है हल्दी शहद और उसमें थोड़ा सा अद्रक का रस मिला दीजे बहुत अच्छी खांसी की दबा है आदा चम्मच हल्दी, आदा चम्मच अदरक, अदरक माने अदरक का रस और आदा चम्मच शहर ऐसे बना दीजे और दीजे बहुत जिन्दी खासी ठीक होती है और हमारे घर में कई बार ऐसी हालत होती है कि खास्ते खास्ते चहरा लाल हो जाए ऐसी खासी में बहुत अच्छी दवा है आदा चम्मच अद्रक का रस लीजे आदा चम्मच पान का रस लीजे पान जो हम खाते हैं और आदा चम्मच शहर ये तीनों को हलका गरम करके ले लीजे तो खतरनाक खासी बहुत जल्दी ठीक होती है बहुत खराब खांसी फूपिंग कफ जिसको कहते हैं वो तुरन ठीक हो जाते है और एक खांसी की दवा है अनार के रस को गरम करके पीना ये खांसी को बहुत ज़न्दी ठीक करता है और एक अच्छी दवा है अमरूद है ना अमरूद इसको गरम करके खाना हो ये तुरंद खासी को ठीक करता है ठंडा अमरूत खाये माने कच्चा ताजा तो ये खासी बढ़ा देता है लेकिन इसी अमरूत को सेख लो आग पर फिर खाओ तुरंद खासी खतम करता है और खासी की एक दवा है काली मिर्च गोल मिर्च इसको मूँ में डाल लो चूस लो खासी ठीक हो जाती अद्रक का छोटा टुकडा मूँ में चूस लो खासी ठीक हो जाती